एक चीज आज रात को सोने से पहले जरूर करना, अगर मन पर कोई भी पुरानी बातें पकड़ कर रखी हुई हैं, कई बार हमारे पास बहुत पुरानी बातें होती हैं, उन्होंने ऐसा किया, उन्होंने वैसा किया, पुरानी पुरानी, अभी के समय की कुछ नहीं, पुरानी पुरानी, पाँच साल पहले ऐसा हुआ, ये जो सारी पुरानी बातें हमारे यहाँ पड़ी होती है ना, ये हमारे इम्यूनिटी सिस्टम पर असर करती है। ये पुरानी बातों को थोड़ा सा हमें हटाना होगा। मेरे मन और शरीर का इम्यूनिटी सिस्टम मेरे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, तो इस आज रात को सोने से पहले उनको क्षमा करके उस बात को खत्म करते हैं। जो हुआ कुछ कारण होगा, सही नहीं हुआ, अच्छा नहीं किया उन्होंने, मेरे साथ उन्होंने बहुत गलत किया, लेकिन मैंने अपने साथ गलत नहीं करना है। मुझे अपने इम्यूनिटी सिस्टम को ठीक रखने के लिए उनको यहाँ से साइलेंट करना होगा। यहाँ पर मैंने उनका चिंतन अब नहीं करना। आज रात को सोने से पहले पुरानी बातें जो पकड़कर ऐसे रखी हुई है ना, मुझे ये भूलना नहीं, भूलना नहीं, उनको आज छुट्टी के बस अब ये मेरे मन चित्त पर नहीं रह सकते। एक दिन में वो बात तो नहीं चली जाएगी, कल सुबह, फिर कल रात को, दो चार दिन रोज उसको करना कि वो बात फिनिश हो चुकी है, वो बात फिनिश हो चुकी है, खत्म, मैंने क्षमा किया उनको। रोज बोलो मैंने क्षमा किया उनको, मैंने क्षमा किया उनको, खत्म हो जाएगा। क्योंकि उस दिन हमने बोला था कि मैंने ये बात कभी नहीं भूलनी, तो वो भूलती नहीं है। हम आज तो वो भूलती नहीं है। हम आज बोलेंगे मैंने क्षमा किया उनको, मैंने खत्म की वो बात, मैं भूल गई वो बात, पाँच छह दिन के अंदर वो बात खत्म हो जाएगी। इससे हमारी ऊर्जा बढ़ती है, इससे हमारी मन की इम्यूनिटी बढ़ती है, इससे हमारे शरीर की इम्यूनिटी बढ़ती है। ये भी हमारी सावधानी है। जैसे हम मास्क, सैनिटाइजर, हैंड वॉश ये सब करते हैं ना, उसी तरह अपनी ऊर्जा को बढ़ाना ये भी हमारी सावधानी है। इसलिए अपने मन चित्त को बिल्कुल साफ रखना है। तो एक, सुनना पढ़ना देखना क्या है, दूसरा सारा दिन व्यवहार कैसे करना है घर में एक दूसरे से, तीसरा मन चित्त पर जो पुरानी बातें पकड़ कर रखी हुई हैं उनको क्लीन करके खत्म करना है।